क्या सूरज की गर्मी भारत को गरीब बना सकती है? क्या बक्वास, आज भारत दुनिया की 5th largest economy बन गया है लेकिन आज भी एक ऐसा प्रॉब्लम है जो हर साल हमारे GDP को खाता रहता है और हम उसे इग्नॉर कर देते हैं और वो है गर्मी ये मजाक नहीं, एक सच है तो इस वीडियो के end में हम solutions भी discuss करेंगे जो हमने पिछले साल United Nations के COP 27 event में दूसरे देशों से सीखे हैं वीडियो गाफी interesting है और economics को इस angle से internet पर शायद ही किसी ने देखा हो अगर आपको हमारा effort अच्छा लगता है तो इसे अपने दोस्तों के साथ share की वीडियो शुरू होने से पहले एक बात हम ये 10 मिनट का वीडियो बनाने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं पढ़ते हैं अगर आप हमें support करना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को subscribe करना ना भूलिए ये आपके लिए तो free है लेकिन इसे हमारी बहुत होती जानीरी के बहिने में पूरे देश में cold wave थी और February में heat wave interesting बात ये है कि ये February पिछले 100 सालों में से सबसे गरम February रही है and you know the scary part अभी summer शुरू भी नहीं हुआ है अगर February में ही temperature 36 to 39 degrees तक पहुंच रहा है तो आगी क्या होगा हम सोचते हैं गरमी है तो कोई बात नहीं AC है न, AC चला लेंगे लेकिन बात इतनी simple नहीं है सबसे पहले समझते हैं कि ये heat wave है क्या heat wave तभी declare होता है जब temperature एक particular limit के ऊपर चले जाए as per Indian Meteorological Department, heat wave तभी declare होता है जब plain area में main temperature से 5 degrees ज्यादा temperature होता है या फिर temperature 40 degrees cross करता है हीली area में main temperature से 5 degrees ज्यादा होता है या फिर वो 35 degrees cross करता है coastal area में main temperature से 5 degrees ज्यादा होता है या फिर वो 37 degrees cross करता है For example, Mumbai में, February के महिने में average temperature around 31 degrees होता है अब इस साल, February के महिने में Mumbai में temperature 36 degrees तक गया था यानि कुछ दिनों के लिए heat wave जैसे situation आ गई थी heat wave कोई season नहीं होता जैसे summer, monsoon, winter इसे day to day basis पे देखा जाता है अगर आप को याद होगा तो पिछले साल situation कुछ ऐसे ही थी April और मे के महिने में Delhi के आसपास heat wave declare हो गई थी अब ये heat waves होते क्यों है? heat waves तब form होते हैं जब एक एरिया के atmosphere में high pressure situation create होता है उपर के atmosphere में high pressure होने की वज़े से winds ground की तरफ trap हो जाते है और ground जो heat reflect करता है वो इस area में trap हो जाती ये heat उस area से निकल नहीं पाती इस high pressure area में बाहर से wind आ नहीं पाती और अंदर की wind बाहर जा नहीं पाती यानि एक बंद कमरे की तरह heat एक ही जगा पर trap हो जाती World Bank नहीं predict किया है कि climate change के वज़े से भारत में heat waves और serious होंगे heat wave आने के chances भारत के लिए 100 गुना बढ़ गए हैं और हम as a country इस problem से deal करने के लिए बिल्कुल भी ready नहीं है 2022 में भारत में record heat waves हुए थे 16 states ने 280 heat wave days record किये इसका मतलब है कि पूरे भारत में 280 दिनों के लिए इतने high temperatures थे कि इनका direct impact हमारे health पर हो रहा था Mackenzie का एक report कहता है कि भारत में 22 करोड़ लोग heat wave का शिकार हो सकते हैं इन ही heat waves की वज़े से rising temperatures की वज़े से productivity कम होती आप और मैं privilege लोग हैं जो ज़्यादा तर office में या फिर indoor काम करता हैं तो हमारा heat से सामना सिर्फ travel करते हुए ही होता है लेकिन उनका क्या जो दिन भर इस तप्ती धूप में काम करता हैं ये 75% हमारे GDP का almost one third contribute करता है McKinsey कहता है कि heat waves की वज़े से हर इंसान की productivity 5-10% कम हो जाती है इसका मतलब ये है कि laborers जल्दी थक जाते हैं और अपनी capacity से कम काम कर पाते हैं और इस छोड़ी सी बात का हमारी economy पर एक large scale impact होता है कितना? थोड़ा बहुत नहीं up to 4.5% of our GDP that is 126 billion dollars every year To put things in perspective, हमारे देश में एक साल में हमारे GDP का सिर्फ 3% budget education के लिए allocate होता है यानि अगर हम heat wave से होने वाला ये नुकसान बचा पाए और ये सारे पैसे education को दे पाए तो हर साल हमारा education budget आज से double हो सकता है सोचिए, इससे हमारे देश में कितनी development हो सकती है हमारे youth का कितना बला हो सकता है ये economy को होने वाला नुकसान कम करके अच्छे कामों के लिए लगाया जा सकता है क्या आपको लगता है कि ये बाते हमारी leaders जानते नहीं है अफकोर्स जानते हैं लेकिन environment हमारी priority हो तो कोई बात बने जब हम heat waves की बात करते है तो हमारा perspective सिर्फ एक individual level पर और हमारी health पर होता है लेकिन एक देश के लिए literally उसके लोगों की health is wealth Germany, Switzerland, Norway इन देशों में common क्या है? ये देश cold countries यानि थंडे देश जहां गर्मी जादा नहीं होती और ये देश दुनिया के richest देशों में से एक है on the other hand, African देश दुनिया के सबसे गरीब देशों में से है और ये है hot countries जहां गर्मी बहुत जादा होती है और winters ना के बराबर ज्यादा था rich देश cold countries है ये देश की economy के लिए crucial है चले देखते है कि अलग-अलग sectors में heat wave से exactly कितना नुकसान होता है अग्रिकल्चर में सारा काम आउट्डोर्ज में ही होता है वीट ये crop April में हावेस्ट होना शुरू होता है 2022 में heat waves के कारण wheat का output जो 110 million tons होने वाला था वो कुछ 103 million tons हुआ जिसके वज़े से prices शापली बड़े और भारत जितना wheat export करना चाहता था वो उतना नहीं कर पाया heat waves के कारण crop loss और crop damage होता है जिसका direct impact inflation पर होता है क्योंकि जब crop loss होता है तब महिंगाई बढ़ती है international labor organization कहता है कि 2030 तक गर्मी के वज़े से भारत के agriculture sector में 9% productivity loss होगा यानि लोग चाहकर भी काम नहीं कर पाएंगे क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है number two pharmaceuticals भारत को pharmacy of the world बना है and in some sense हम वो already हैं क्योंकि हम पूरी दुनिया के लिए generic drugs manufacture करते हैं लेकिन हम हर साल 20% medical equipment खो देते हैं क्योंकि ये temperature sensitive होती है 25% vaccines waste हो जाते हैं क्योंकि proper cold chains नहीं है देश में temperatures लगातार बढ़ते जा रहे हैं ट्रांसपोर्ट में अगर एक भी जगा temperature maintain नहीं हुआ तो product waste हो जाता है इन सब medical losses का economic impact है 313 million dollars that is huge number three construction construction sector भारत के top employers में से एक है लेकिन इस sector में most of the employees have to work outdoors in the heat अगर heat के कारण लोग काम नहीं कर पाए तो projects में delay हो सकता है and losses बढ़ सकते हैं International Labour Organization का report कहता है कि construction में भी 9% productivity losses के chances है 20-30 तक heat waves का एक और sector पर deep impact है और वो है electricity sector क्योंकि जैसे ही heat बढ़ता है वैसे ही power का demand बढ़ता है तिर्फ power का ही नहीं cooling का भी demand बढ़ता है 2050 तक 50% of the electricity demand सिर्फ cooling के लिए होगी and क्योंकि हम हमारा power आज भी majorly coal से बनाते है ज्यादा power generate करने में हम ज्यादा greenhouse gases release करेंगे जिससे global warming और बढ़ेगा और heat waves भी and number 4 heat wave का impact आपकी जेब पर भी होता कैसे क्योंकि गर्मी से inflation बढ़ता है inflation यानि महंगाई रोज मरा की चीज़े महंगी होती जाती है चलिए data देखते हैं wheat यानि गे हुँ हमारे diet का एक important हिस्सा बन गया है हमारा national sample survey कहता है कि भारत में 10 में से 8 इंसान wheat या wheat related products consume करते हैं और तो और इसी से bread, biscuit, pasta जैसे products बनते हैं CPI यानि consumer price index inflation measure करता है पंजाब एक leading wheat producing state है पिछले साल पंजाब में temperature average से 4-5 degrees ज्यादा था इसकी वज़े से output 5 million metric ton से कम हुआ output घटा तो prices बढ़े और इसका impact आपकी जेग पर हुआ और ये बस एक serial की बात है vegetable, pulses, fruits, इन सब पर गर्मी का impact होता है This heat is burning a hole in your pocket Chapter 3 तो हम क्या कर सकते हैं? Heat waves एक reality बनने वाला है actually बन चुका है studies को छोड़िये घर के बाहर देखिये सत सामने आ जाएगा तो हमें इंडिया को adapt करना होगा As a country हमें reactive नहीं, proactive बनना होगा Heat strokes एक serious medical condition है 2015 में 2422 लोगों ने heat stroke के वज़े से अपनी जान गवाई According to the government, heat wave के दौरान 12 से चार के बीच में बाहर जाना avoid करना चाहिए लेकिन क्या एक किसान को या एक construction worker को ये privilege है? नहीं, right? सरकार एक simple step ले सकती कि footpaths को rooftop से cover करे benches पर rooftop से बनाए अक्सर हम गाओं में देखते हैं कि लोग पेड़ों के नीचे बैठ कर खाना खाता है क्यूं? क्यूंकि इससे राहत मिलती है अब शेहरों में से हमने पेड तो निकाल दी है At least हम shade वापिस ला सकता है इससे जो लोग AC afford नहीं कर सकते उनकी जान बद सकती है भारत सरकार ने 2019 में इंडिया Cooling Action Plan formulate किया जिसके कुछ objectives हैं जिसका deadline 2038 है Reduce cooling demand in India by 25% Reduce refrigerant demand in India by 25% Reduce cooling energy requirements by 25 to 40% ये targets तो बहुत ambitious है लेकिन भारत के लिए critical है क्यूंकि हमारी electricity demand skyrocket होने वाली है और आज के समाने में electricity होना भी एक important requirement ये electricity लोगों तक affordable rates में पहुँचाना एक critical challenge होने वाला है इस वीडियो के लिए हमने World Bank का एक report पढ़ा जिसने भारत के cooling sector में opportunity study किये ये report कहता है कि भारत के cooling sector को reform करने से emissions 60 to 80% कम हो सकते हैं और इसमें 2 लाग से 20 लाग तक नए jobs create हो सकते हैं यानि हमें बढ़ते temperature के threat को एक opportunity में convert करने की जरूरत है भारत में sustainable cold chain system set up करके operate करने में 17 लाख नए jobs का potential है भारत आज एक ऐसे stage पर है कि अगर हमने आज सही steps दिये तो हम हमारी जनता को एक affordable rate में cooling provide कर सकते हैं heat waves के बारे में study करते समय एक important और interesting चीज़ सामने आई urban heat islands urban heat islands का मतलब है जब एक urban area का temperature surrounding rural area से ज्यादा है NASA के eco stress instrument ने NCR region में notice किया कि कुछ pockets surrounding area से बहुत ज्यादा गरम थे ये urban heat islands रात को भी cool down नहीं होते थे Delhi में temperature 35 to 39 degrees था लेकिन आज़ पास के rural areas में रात को temperature 15 degrees तक कम हो गया था भारत rapidly urbanize हो रहा है और जैसे नए शहर बनते जा रहे हैं वैसे ही urban heat sinks भी बनते जा रहे हैं ये urban heat sinks बनते हैं क्योंकि हमारे शहर completely concrete के जंगल है यहाँ पेड़ पौधो से जादा concrete के buildings और roads है rural areas में crops, trees, plants होते हैं जो मिटी से पानी खीच लेते हैं और पानी उनकी leaves तक पहुंचता है और वहाँ से evaporate हो जाता है इसे कहते हैं transpiration जो एक natural AC की तरह काम करता है urban heat islands एक कारण है जिससे भारत में heat waste का problem और intensify होने वाला है तो इन urban heat islands को counter कैसे करें? heat islands को counter करने का एक simple तरीका है कि cities में greenery बढ़ाओ हम urban cooling के लिए एक prime real estate को ignore कर रहे हैं और वो है roof tops NASA Godard Institute ने एक study publish की with said के rooftop gardens जहां पे अलग-अलग पौधे लगाये गए थे उनके वज़े से heat island का effect कम होता है क्योंकि ये plants naturally अपने आसपास के वातावरन को थंडा रखते हैं ultimately climate events के प्रती हमारा जो attitude है उससे बदलने की आवशकता है इंडिविजुल लेवल हमें हमारे surroundings को और green बनाने की जरूत है पिछले दो सालों से हम शुबजीत सर के साथ आम की गुटलिया कलेक कर रहे हैं और हमारे शहर मुंबई के आसपास ऐसे आम के पेड लगा रहे हैं इसमें पिछले दो सालों ने हमारे viewers ने हमारा जम कर साथ दिया है and we are proud to tell you कि हमने 25,000 से ज़्यादा पेड लगा हैं इस साल भी हम summers में ऐसा ही कुछ initiative आपके लिए लाएंगे जरूर आप भी आपके society में ऐसे goodly donation drive organized कर सकते हैं आपके पडोस में पेड लगा सकते हैं rooftop gardening start कर सकते हैं ताकि एक individual level पर हम हमारे environment और economy दोनों को बचा सकते हैं ताकि हमारे पास जो है हम उसे appreciate कर पाए और most importantly preserve कर पाए और यही important बाद आप तक पहुंचाने से मुझे फ़रा पड़ता है अगर आप यहाँ पर नए हैं तो subscribe करना ना भूलिए अगर आप इस summer में एक नई activity सीखना चाते हैं और solution का हिस्सा बनना चाते हैं तो हमने composting के उपर एक video बनाया है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर एक nuclear war होती है तो उसका हम पर कैसे impact हो सकता है हमने इस video में explain कि thank you so much for watching क्योंकि आपके support से हमें फरक पड़ता है